हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ यूट्यूब चैनल स्पोर्टिंग क्रिकेट में। मैं आपको CRICKET से खबर बताऊँ सबसे पहले, और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मिल सके। पहले बड़ी खबर करो करें खबर निकल के आ रही ICC T twenty world cup पर आज मीटिंग होनी थी और आईसीसी की मीटिंग पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। और बात की जाए तो बीसीसीआई को अट्ठाईस दिनों का और वक्त मिला है। अगर बात की जाए तो अट्ठाईस जून तक बीसीसीआई को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बारे में पूरी तरह से कन्फर्मेशन आईसीसी को देनी होगी। उसके बाद अठारह जुलाई को आईसीसी की एनुअल जनरल मीटिंग होगी, वहीं पर पूरी तरह से कंफर्म हो जाएगा कि जो ICC T twenty world cup के होस्टिंग राइट है वो किसको मिलेंगे। लेकिन फिलहाल अगर देखा जाए तो 28 जून का 28 जून तक का वक्त बीसीसीआई को दिया है। ये अच्छी खबर निकल के आ रही है। अगर बात की जाए तो जितने भी बीसीसीआई के जितने भी स्टेट एसोसिएशन यानी स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन है उनके साथ बीसीसीआई अब बातचीत करेगी अट्ठाईस जून तक। उसके बाद बीसीसीआई आईसीसी को सूचित करेगी। उसके बाद अठारह जुलाई को आईसीसी की मीटिंग है जिसमें एनुअल जनरल मीटिंग है, उसमें पूरी तरह से कंफर्म हो जाएगा कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वो कहां पर टेलीकास्ट यानी कहां पर होस्टिंग राइट किसको दे, दिए जाएंगे। इस वक्त की बड़ी खबर और ये बीसीसीआई के लिए बहुत ही अच्छी खबर निकल के आ रही है कि अट्ठाईस दिनों का और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए मिला है। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है। और दूसरी बड़ी खबर करो करें खबर निकल के आ रही बाबर आजम के हवाले से की बड़ी खबर। बाबर आजम के मुताबिक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मोहम्मद आमिर का होना बहुत ही ज़रूरी है। उनके मुताबिक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मोहम्मद आमिर का होना पाकिस्तान की टीम को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देगा। उनके मुताबिक यानी तेज़ गेंदबाज के तौर पर अगर देखा जाए तो मोहम्मद आमिर का होना पाकिस्तान की टीम में अच्छा होगा, क्योंकि इस वक्त की अगर बात की जाए तो Mohammad Amir T twenty world cup में नहीं खेल सकते हैं क्योंकि उन्होंने रिटायरमेंट ली है। उनके मुताबिक बाबर आजम या बाबर आजम के मुताबिक पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को चाहिए जितने भी मसले मोहम्मद मोहम्मद आमिर के होंगे उनको सुलझा कर, जितने भी मसले होंगे उनको सुलझा कर पाकिस्तान की टीम में बाबर आजम के मुताबिक मोहम्मद आमिर को फिर से जगह देनी चाहिए। इससे पाकिस्तान की टीम को बहुत ही ज़्यादा आने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि अगर देखा जाए तो Mohammad Amir T twenty world cup में बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी करेंगे, कहना है बाबर आजम का। और तीसरी बड़ी खबर करो करें खबर निकल के आ रही राशिद खान के हवाले से की बड़ी खबर। राशिद खान के मुताबिक असगर अफगान जब से पाकिस्तान माफ़ कीजिएगा अफगानिस्तान की टीम में कप्तान बने हैं तब से अफगानिस्तान की टीम बहुत ही बेहतरीन हो गई थी। उनके मुताबिक अगर देखा जाए तो सब कुछ अगर श्रेय मिलेगा तो वो असगर अफगान को ही मिलेगा। उनके मुताबिक अगर देखा जाए तो आप सब कुछ देख लो कि नवंबर में उनका ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट मैच खेलना है, ये बहुत ही बेहतरीन अफगानिस्तान क्रिकेट के लिए बहुत ही बड़ी उपलब्धि है। उनके मुताबिक अगर देखा जाए तो ये सब कुछ असगर अफगान की वजह से हुआ, उनकी कप्तानी की वजह से हुआ। अगर बात की जाए तो टेस्ट में स्टेटस मिलने की वजह भी असगर अफगान ही है, कहना है राशिद खान का। उनके मुताबिक अफगानिस्तान क्रिकेट असगर अफगान के कप्तानी की वजह से बहुत ही बेहतरीन होता जा रहा है और आने वाले वक्त में अफगानिस्तान की टीम और अच्छी होगी, कहना है राशिद खान का। और चौथी बड़ी खबर करो कर खबर निकल के आ रही है ये खबर निकल के आ रही है अमोल मुजामदीर के हवाले से की बड़ी खबर, अच्छी खबर निकल के आ रही है। अगर बात की जाए तो मुंबई टीम के हेड कोच अमोल मुजामदीर को बनाया गया। बात की जाए तो कुछ दिन पहले एप्लीकेशन जारी की गई थी, जिसमें अगर बात की जाए बड़े बड़े खिलाड़ियों ने इसमें शिरकत की थी, जिनमें अगर देखा जाए तो वसीम जाफ़र बहुत ही बेहतरीन इंडिया के खिलाड़ी रह चुके हैं, उन्होंने भी एप्लीकेशन दी थी। और अगर बात की जाए तो अमोल मुजामदीर बहुत ही ज़बरदस्त खिलाड़ी है, उन्हीं को इस यानी हेड कोचिंग की ज़िम्मेदारी दी गई है मुंबई की तरफ से। अब हेड कोचिंग करते हुए इक्कीस बाईस सीज़न में, यानी रणजी के इक्कीस बाईस सीज़न या मुश्ताक अली ट्रॉफी में अमोल मुजामदीर अब हेड हेड कोचिंग करते हुए मुंबई की तरफ से दिख, देखते दिख सकते हैं। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है, बहुत ही अच्छी खबर निकल के आ रही है अमोल मुजामदीर और मुंबई क्रिकेट के लिए कि उनको इतना ज़बरदस्त कोच मिला है, यानी हेड कोचिंग की जिम्मेदारी अब अमोल मुजामदीर को दी गई। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है। और पांचवी बड़ी खबर करो कर खबर निकल के आ रही काइल जैमिसन के हवाले से की बड़ी खबर। आईपीएल में ज़बरदस्त महंगे खिलाड़ी रह चुके हैं, पंद्रह करोड़ में आरसीबी की टीम में वो शामिल थे। और बात की जाए तो न्यूजीलैंड के इस साल के यानी 2021, 2020 और 2021 के सबसे बेहतरीन क्रिकेटर उनको यानी चुना है। अगर बात की जाए तो न्यूजीलैंड क्रिकेट ने उनको क्रिकेटर ऑफ द ईयर यानी पूरे साल का सबसे बेहतरीन क्रिकेटर माना है। अगर देखा जाए तो काइल जैमिसन ने पिछले साल बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी की थी और इस साल भी उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त गेंदबाजी की है और उनको यही इनाम मिला कि उनको आईपीएल 2021 में 15 करोड़ में लिया गया था आरसीबी की तरफ से और उनका बहुत ही ज़्यादा आरसीबी को फ़ायदा मिला। और अगर देखा जाए तो अब न्यूजीलैंड ने भी उनको क्रिकेटर ऑफ द ईयर घोषित किया है। ये बहुत ही अच्छी खबर काइल जैमिसन के लिए इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है। और ज़्यादा जानकारी के लिए चैनल पर बेल आइकन को प्रेस कीजिए।